मध्यकालीन भारत के इतिहास का जो कोर्स है ये, इसके class note Shri education app पर अवेलेबल हो चुके हैं। SHRI education एप्लीकेशन का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, नोट्स ले लीजिएगा, तैयारी बहुत अच्छी हो जाएगी। वीडियो लेक्चर पूरा पढ़ डालिए और उसके बाद class notes रिवीजन कर डालिए, मध्यकालीन भारत का इतिहास सबसे फेवरेट आपका हो जाएगा। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। क्रैश कोर्स मध्यकालीन भारत के इतिहास का चल रहा है। बहुत सिंपल ढंग से मैं आपको पढ़ा रहा हूँ। इसका उपयोग आप सभी परीक्षाओं में कर सकते हैं, सभी competitive exam के लिए ये उपयोगी है। यहाँ पर हिस्ट्री को मैं इतने सिंपल तरीके से एक्सप्लेन आपको कर रहा हूँ, आपको ऐसा लगेगा कि यह जैसे कोई मैथमेटिक्स या साइंस की तरह कोई कंसेप्ट है। इतनी सिंपल ढंग से मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, मज़ा आएगा। वीडियो देखते ही आपको सब याद भी हो रहा होगा। ये दसवां वीडियो है, इससे पहले नौ वीडियो अगर आपने देख लिए हैं तो आपको ये एहसास हो गया होगा। वीडियो देखते सारी कहानी आपको याद हो जाएगी। तो दसवें वीडियो को हम शुरुआत करते हैं। चलिए, ये सिलेबस है, हमको जो कवर करना है। दिल्ली सल्तनत हमारा चल रहा है, गुलाम वंश हमने कंप्लीट कर दिया है। आज हम khilji vansh की शुरुआत करेंगे। 1290 से 1320 ईस्वी तक इनका रूल रहता है। पूरे दिल्ली सल्तनत में जो पांच वंश आए थे, सबसे कम टाइम पीरियड वाला जो वंश है वो खिलजी वंश है। मात्र 30 वर्षों तक इनका साम्राज्य जो है वो फैला हुआ था। 30 वर्षों तक इन्होंने रूल किया, ठीक है। 1206 से 1526 तक दिल्ली सल्तनत चलता है, आपको ये मालूम ही है। अब खिलजी वंश की शुरुआत करते हैं। तीन शासकों के बारे में आपको पढ़ना है, जलालुद्दीन फिरोज खिलजी, अलाउद्दीन खिलजी और मुबारक खिलजी। चलिए शुरुआत करते हैं खिलजी वंश के बारे में। लेकिन खिलजियों का थोड़ा सा परिचय तो देख लेते हैं, कहाँ से आए थे, कौन थे ये लोग, ये तो आपको पता होना चाहिए ना। ये ऐसा बताया जाता है इतिहासकारों के द्वारा, अफ़गानिस्तान में एक क्षेत्र पड़ता है खलज क्षेत्र। ये अफ़गानिस्तान में एक क्षेत्र पड़ता है खलज क्षेत्र। वहाँ पे एक जो है कबीला रहा करता था, उसे खिलजी कबीला कहा जाता था। वही लोग थे ये, वही लोग थे। लेकिन मूल रूप से अगर आप पूछेंगे तो ये अफ़गानिस्तान के रहने वाले नहीं थे, ये अफ़गानिस्तान में भी कहीं से भाग के आए थे। पूछेंगे कहाँ से भाग के आए थे, तो तुर्किस्तान से भाग के आए थे। तो ये मूल रूप से तुर्की ही थे। तो पहले के चार वंश दिल्ली सल्तनत में मूल रूप से तुर्की थे, आखिरी का जो लोदी वंश था वो अफ़गानी थे, ठीक है। और खिलजी वंश ये खलज क्षेत्र, अफ़गानिस्तान के खलज क्षेत्र से आए थे। तो ये मत समझ लीजिएगा कि ये अफ़गानी थे, नहीं, इनके जो पूर्वज हैं वो तुर्किस्तान से ही भाग कर आए थे, तुर्की ही थे ये, ये समझ लीजिएगा, ठीक है। जब ये अफ़गानिस्तान में बस गए तो इन्होंने काम की तलाश की, तो इन्हें काम मिला दिल्ली सल्तनत में। दिल्ली सल्तनत में जब इल्तुतमिश का साम्राज्य चल रहा था, इल्तुतमिश सुल्तान था। तो उस समय खिलजी जो थे, जो जलालुद्दीन फिरोज खिलजी के जो पूर्वज, दादा दादी या कुछ भी पूर्वज रहे होंगे, वो इल्तुतमिश के टाइम पीरियड पर काम की तलाश में आए थे भारत में और उन्हें दिल्ली सल्तनत में काम मिल गया था। उसके बाद यहीं पर जन्म हुआ जलालुद्दीन फिरोज खिलजी और इसके भाई शहाबुद्दीन का। मलिक फिरोज जलालुद्दीन फिरोज खिलजी का पहले का नाम है। जलालुद्दीन फिरोज खिलजी तो 1290 में जब ये गद्दी पर बैठा था ना, तब इसका नाम पड़ा था। इससे पहले ये मलिक फिरोज ही इसका नाम था। तो मलिक फिरोज और शिहाबुद्दीन ने बलबन के टाइम पीरियड पे अपनी सेवाएँ प्रारंभ की। बलबन के टाइम पीरियड पर ही इनका विकास होता गया और धीरे धीरे ये जो शाही अंगरक्षक होते हैं, जिन्हें सरे जहांदार कहा जाता है या शरे सरे जानदार कहा जाता है, उस पद पर आ गए। लेकिन मलिक फिरोज बहुत ही टैलेंटेड था, तो ये आगे चलकर समाना का गवर्नर बन जाता है। समाना का गवर्नर बन जाता है और समाना वाले क्षेत्र में जब मंगोलों का आक्रमण होता है तो बहुत अच्छे से ये डील करता है। उसकी वजह से कैकुबाद ने इसे शाइस्ता खां की उपाधि दी थी। इसके साथ ही इसे बुलंदशहर का गवर्नर बना दिया था, जिसे बरन कहा जाता था। बरन का गवर्नर बना दिया था या बुलंदशहर का गवर्नर बना दिया था। इसके अलावा कैकुबाद ने इसको अपना बहुत करीबी जो सेनापति प्रमुख होता है वो भी बना दिया था, कमांडर बना दिया था इसको। आप जानते ही हैं कैकुबाद को लकवा मार गया था, मात्र 20-21 साल की उम्र का था ये, इसे लकवा मार गया था। बलबन का ये पोता था, ज्यों ही ये गद्दी पर बैठा बहुत गलत आदतों में ये पड़ गया, क्योंकि इसका एक दोस्त बन गया था निजामुद्दीन। निजामुद्दीन इसका दोस्त बन गया था, इसको बहुत बुरी लत उसने लगवा दी। लड़कियों का शौक़ इसको हो गया, शराब दारू का शौक़ हो गया, उसमें ये बहता चला गया और बेकार हो गया। मात्र 21 साल की उम्र में, 20-21 साल की उम्र में इसको लकवा मार गया, पैरालिसिस हो गया इसको। इसका एक बेटा था, जब इसको पैरालिसिस होगा तो वो मात्र तीन वर्ष की आयु का था, क्यूमर्स। तो गद्दी पर तो उसको ही बैठना था, वही अधिकारी था, तो वो गद्दी पर बैठा, क्यूमर्स गद्दी पर बैठा, मात्र तीन वर्ष की आयु का था, तो इसका संरक्षक बना मलिक फिरोज। तो मलिक फिरोज ने क्यूमर्स की भी हत्या कर दी, कैकुबाद को नदी में फेंकवा दिया। उसके बाद ये जलालुद्दीन फिरोज खिलजी बन गया, अर्थात इसने सत्ता संभाली, अगला दिल्ली का सुल्तान बन गया। ठीक है, दिल्ली का अगला सुल्तान बन गया। 1290 से लेकर बारह सौ छियानवे ईस्वी तक ये सुल्तान रहेगा। बारह सौ छियानवे में इसके भतीजे ने सेम वैसा ही इसके साथ किया जैसा इसने क्यूमर्स के साथ किया था, अर्थात अलाउद्दीन जो खिलजी आएगा इसका भतीजा, इसने भी इसको मरवा दिया था, इसने भी इसको मार दिया था।
जब ये गद्दी पर बैठा, ऐसा बताया जाता है सत्तर साल की उम्र का था, तो इससे अनुमान लगाया जा सकता है कि 1220 के आसपास इसका जन्म हुआ होगा। एग्जैक्ट डेट इतिहासकार नहीं बता पाए हैं। ये गद्दी पर जब बैठा उस समय इसकी जो नीति थी बिल्कुल उदार पूर्वक थी। मुस्लिमों के प्रति तो बहुत ही दयालु था, हिंदुओं के प्रति नहीं, गैर मुस्लिमों के प्रति नहीं, लेकिन मुस्लिमों के प्रति ये बहुत ही दयालु भाव था। मुस्लिमों को ये अपना भाई मानता था, अपना दोस्त मानता था, अपना बहुत करीबी मानता था। उनका एक भी ब्लड का कतरा गिर जाता था, इसको बहुत परेशानी होती थी। लेकिन मुस्लिम धर्म के अलावा बाकी जो धर्म थे, जैसे हिंदू धर्म, बाकी जो धर्म थे, उनको अपना दुश्मन ये मानता था, उनसे बहुत नफरत करता था। ये मुस्लिमों से प्रति इतना दयालु हो गया, चाहे कोई इसके खिलाफ विद्रोह भी कर देता था ना, कोई इसको मारने की साजिश भी करता था, वो पकड़ा जाता था तो उसको माफ़ किया कर देता था। तो ये नीति इसकी उस समय के हिसाब से बहुत ख़राब थी। उस समय ऐसी परिस्थितियाँ ही थी कि एक सुल्तान को इस प्रकार की कोई नीति अपनानी नहीं चाहिए थी। तो मुख्य कारण ये भी बना, ये नीति भी इसकी मुख्य कारण बनी कि इसका साम्राज्य इसके हाथों से चला गया, ऐसा इतिहासकार बताते हैं। शुरुआत के एक वर्ष ये किलोखरी महल में रहा। किलोखरी महल ये वही महल है जो कैकुबाद के द्वारा बनवाया गया था अपनी अय्यासी के लिए। दिल्ली से थोड़ा दूरी पर था ये, दिल्ली से थोड़ा दूरी पर था। उसी महल में इसने अपने आप को सुल्तान घोषित किया। एक साल तक वहीं पर रहा, क्योंकि इसको डर था कि अगर ये दिल्ली के मुख्य महल में जाएगा तो जो पुराने नोबेल हैं, जो गुलाम वंश के वफादार तुर्क अमीर हैं या नोबेल जिसे कहा जाता है, वो इस विद्रोह कर देंगे, इससे गद्दी छीन लेंगे। इसी डर से ये एक वर्ष तक किलोखरी महल पे ही रहा। अब इसकी नीति जो थी ना, बहुत ही गजब और अजीब ढंग से थी। अब जैसे कोई नया वंश आता है तो जो पहले के अधिकारी होते हैं या किसी पद, ऊंचे पद पर बैठे हुए लोग होते हैं, उनको पद से हटाकर अपने वफादारों को लगाते हैं, लेकिन इसने ऐसा कुछ नहीं किया। इसने जो पहले के नोबेल थे, जो पहले के तुर्क अमीर थे, जो गुलाम वंश के बहुत वफादार हुआ करते थे, उनको अपने पद पर इसने रहने दिया। जैसे मलिक छज्जू, ये बलबन का भतीजा था। मलिक छज्जू, आगे विद्रोह इसका होगा। मलिक छज्जू ये बलबन का भतीजा था, ये कड़ा का, कड़ा मानिकपुर का सूबेदार था। कड़ा और मानिकपुर ये दो जगह हैं, यूपी वाले क्षेत्र में पड़ता है, पास पास में ही है। गंगा नदी के एक बगल कड़ा है, दूसरी बगल मानिकपुर है। तो ये दोनों क्षेत्रों को मिलाकर एक प्रांत हुआ करता था उस समय। तो उसका सूबेदार मलिक छज्जू था, तो इसको मलिक छज्जू को ही वहाँ का सूबेदार रहने दिया इस। और जैसे दिल्ली का कोतवाल उसमें फ़खरुद्दीन था, ये कैकुबाद के टाइम पीरियड पर भी था और इसी को अपने पद पर रहने दिया। ये सब मैंने आपको बताया ही हुआ है फ़खरुद्दीन के बारे में।
तो कहने का भाव ये है कि जो पुराने तुर्क अमीर थे उनको इसने अपने पद पर रहने दिया, क्योंकि इसका ये मानना था कि जो इसके पास साम्राज्य है, जैसी स्थिति है, उसी को ये बरकरार रखे, शांति से शासन चलाना चाह रहा था, क्योंकि उम्र इसकी ज़्यादा हो चुकी थी, आप इससे अनुमान लगा सकते हैं। ठीक है, इसके पुत्र अरकाली खां, खाने खाना, कद्र खां थे। ये तीन पुत्र इसके इतिहास में इनका नाम आया है, इनका नाम याद रख लीजिएगा, आगे काम आएंगे, आगे इनका नाम आएगा तो आपको ये ना लगे कि ये कहाँ से आ गए। तो अरकाली खां, खाने खाना और कद्र खां इसके पुत्र थे। मल्लिकाएँ जहाँ इसकी पुत्र थी, जिसकी शादी इसने अलाउद्दीन खिलजी के साथ की थी, अपने भतीजे को अपना दामाद इसने बनाया था, अपनी पुत्री का विवाह अलाउद्दीन खिलजी के साथ इसने किया था। अब सबसे पहले होता है मलिक छज्जू का विद्रोह। जैसा कि आप जानते हैं मलिक छज्जू ये बलबन का भतीजा है, बलबन का भतीजा है और इस समय ये मानिकपुर और जो कड़ा क्षेत्र है इसका सूबेदार है। तो इसने वहाँ पर विद्रोह कर दिया, क्योंकि ये मानता था कि बलबन का वंशज मैं हूँ तो मुझे सुल्तान बनना चाहिए था, तो ये नया वंश कहाँ से आ गया। इसी कारण से इसने विद्रोह कर दिया। इसके अलावा जो इसके आसपास के जो लोग थे, आसपास के जो सूबेदार थे, वो भी इसका सपोर्ट कर रहे थे, इसलिए हवा में और उड़ गया, इसने विद्रोह कर दिया। लेकिन जलालुद्दीन फिरोज खिलजी के पुत्र अरकाली खां ने मलिक छज्जू को हराया, उसके विद्रोह का दमन किया, उसको बंदी बना लिया और बंदी बनाकर दिल्ली ले आया और जलालुद्दीन फिरोज खिलजी के दरबार में पेश किया गया। लेकिन आपको मालूम है जलालुद्दीन फिरोज खिलजी ने क्या करना था। जलालुद्दीन फिरोज खिलजी ने उसको माफ़ कर दिया। माफ़ तो माफ़, रात को उसको खाने पे बुलाया और उसकी बहुत तारीफ़ की, उसके जो है तारीफ़ों के पेचीदे पढ़े, उसको कहा वाह मैं आज डिनर कर रहा हूँ, वो भी किसके साथ, बलबन के भतीजे के साथ। बलबन जो मेरे एक तरीके से मालिक हुआ करते थे, उनके भतीजे के साथ मैं डिनर कर रहा हूँ, तो उनकी तारीफ़ की एक तरीके से। ठीक है, मलिक छज्जू की तारीफ़ की, उसे माफ़ कर दिया। उसके बाद कड़ा मानिकपुर की जो सूबेदारी है वो किसी को देनी थी तो अपने भतीजे को ही दे डाली, अलाउद्दीन खिलजी को ही दे डाली। अपने भतीजे अलाउद्दीन खिलजी को कड़ा मानिकपुर की उसने सूबेदारी दे दी। भले ही जलालुद्दीन फिरोज खिलजी बहुत ही उदार किस्म का था, बहुत ही दयालु किस्म का हुआ करता था मुस्लिमों के प्रति, लेकिन इसने एक मुस्लिम सीदी मौला को नहीं छोड़ा। सीदी मौला ईरान के धार्मिक पाकीर थे। ये गरीबों को खाना ऐसा खिलाया करते थे, एक कैंप खोल के गरीबों को खाना खिलाया करते थे, ऐसा इतिहासकार बताते हैं। तो ये अफवाह फैल गई कि जलालुद्दीन फिरोज खिलजी के खिलाफ सीदी मौला एक षड्यंत्र रच रहे हैं और ख़ुद सुल्तान बनना चाह रहे हैं। तो ये जब बात जलालुद्दीन फिरोज खिलजी को मालूम पड़ती है तो उसने इस समय सीदी मौला को माफ़ नहीं किया।
उसने सीदी मौला को एक बहुत ही अजीब ढंग से बहुत ख़तरनाक सज़ा दी, उसे हाथी के तले, हाथी के पैरों तले कुचलवा दिया। तो जलालुद्दीन फिरोज खिलजी ने सीदी मौला को हाथी के पैरों तले कुचलवा दिया था। नाम याद रखिएगा, सीदी मौला, ठीक है, याद रखेंगे। उसके बाद इसी के साम्राज्य में मंगोलों का आक्रमण होता है और मंगोलों का आक्रमण आपको मालूम ही है कब कहाँ होता है। मंगोलों का जो आक्रमण होते थे वो कहाँ होते थे? वो उत्तर पश्चिम वाले इलाके में होते थे। ये उत्तर पश्चिम वाला जो इलाका है यहाँ पर होते थे, ठीक है। ये उत्तर पश्चिम वाले इलाके में मंगोलों के आक्रमण हुए थे। और मंगोलों का जो उस समय जलालुद्दीन फिरोज खिलजी के टाइम पीरियड पर आक्रमण हुआ था ना, वो किसके नेतृत्व में हुआ था? तो वो अब्दुल्ला और उलुग खां के नेतृत्व में हुआ था। अब्दुल्ला कौन था? ये हलगू खां का पोता था। और हलगू खां कौन था? ये चंगेज खां का पोता बताया जाता है। अब्दुल्ला का ही एक भाई था उलुग खां, वो भी इसके साथ आया था। दोनों ही जो है आए थे। अब्दुल्ला को हरा दिया गया। क्यों? जलालुद्दीन फिरोज खिलजी स्पेशल सेना लेकर गया था, स्पेशल मंगोलों को हराने के लिए सेना लेकर गया था और अब्दुल्ला को हराया, अब्दुल्ला को पकड़ा, उसे माफ़ भी कर दिया। जब अब्दुल्ला ने आक्रमण किया था ना, तो उस समय भारत या कहा जाए दिल्ली का जो उत्तर पश्चिम वाला इलाका है, जहाँ पर अरकाली खां फिरोज खिलजी का जो पुत्र था वो गवर्नर था। जो दीपालपुर, मुल्तान और समाना वाला क्षेत्र है ना, वहाँ का गवर्नर अली अरकाली खां था। लेकिन फिरोज खिलजी खुद सेना लेकर मंगोलों को हराने गया था। उसने अब्दुल्ला को हराया, पकड़ा, माफ़ भी कर दिया। अब्दुल्ला को बताया कि तुम मेरे बेटे हो। अब्दुल्ला को अपने पुत्र का दर्जा दिया इसने कि ये लड़ाई झगड़ा आपको शोभा नहीं देता और वो भी मेरे खिलाफ नहीं, माफ़ भी कर दिया। और अब्दुल्ला का भाई भी उलुग खां भी इसके साथ आया था, वो भी किसी सेना का नेतृत्व कर रहा था। तो उलुग खां को भारत में अच्छा लगा, उसने इजाज़त मांगी जलालुद्दीन फिरोज खिलजी से कि मैं इस्लाम धर्म कबूलना चाहता हूँ और मैं भारत में रहना चाहता हूँ। तो जलालुद्दीन फिरोज खिलजी तैयार हो गया। जलालुद्दीन फिरोज खिलजी ने इजाज़त दे दी कि हाँ रहो। और उलुग खां आगे चलकर जलालुद्दीन फिरोज खिलजी की पुत्री से विवाह भी कर लेता है, अर्थात जलालुद्दीन फिरोज खिलजी उलुग खां को अपना दामाद भी बना लेता है। और उलुग खां और इसके कुछ साथ रहने वालों को दिल्ली के पास एक जगह है मंगोलपुरी, वहाँ पर रहने की इजाज़त दे देता है। तो मंगोलपुरी आज भी वो क्षेत्र है। और बाकी सबको बंगाल की ओर जो लखनौती था वहाँ पर रहने की इजाज़त देता है। तो ये नहीं आपसे पूछा जाएगा कहाँ पर रहने की इजाज़त दी जाती है, बस ये याद रखिए कि मंगोल आए थे और उन मंगोलों को भारत में रहने के लिए उसने इजाज़त दे दी थी। ये जो मुस्लिम बन गए थे भारत में रहने के लिए, जो मंगोल थे जिन्होंने इस्लाम धर्म कबूल कर लिया था, ये नवीन मुसलमान कहलाए या न्यू मुसलमान कहलाए। ठीक है, क्या कहलाए? नवीन मुसलमान कहलाए।
उसके बाद जलालुद्दीन फिरोज खिलजी के अभियान, पहला अभियान इसने रणथंभौर के अभियान को कहा जाता है। तो रणथंभौर का अभियान इसने किया, वो असफल रहा। उस समय रणथंभौर के जो शासक थे, राजपूत शासक थे हमीर देव। हमीर देव का एक साम्राज्य फैला हुआ था, रणथंभौर उनकी राजधानी हुआ करती थी। राजस्थान के आसपास के क्षेत्रों में इनका पूरा साम्राज्य फैला हुआ था। बहुत ही बहादुर शासक थे। इनका किला देख लीजिए, इनका किला इतना पहाड़ी क्षेत्र पे था कि इसको जीतना बहुत मुश्किल था। तो जलालुद्दीन फिरोज खिलजी जब इस अभियान पर गया तो उसने देखा कि ये मेरे बस की बात नहीं है, तो इसको उसने विड्रॉ कर लिया, सरेंडर कर दिया कि नहीं भाई, रणथंभौर का जो अभियान है ये मैं नहीं कर पाऊँगा, मैं नहीं जीत पाऊँगा। वो असफल हो गया। वो कहावत है ना कि अंगूर खट्टे हैं। इसने जाते हुए कहा कि ऐसे हज़ारों किलो को मैं अपने एक किसी मुस्लिम भाई के रक्त के बराबर नहीं मानता हूँ। मतलब ऐसे हज़ारों किलो को मैं कुर्बान करता हूँ, लेकिन मैं अपने एक मुस्लिम भाई का भी रक्त नहीं बहाने दूंगा। तो ये कहकर इसने रणथंभौर अभियान विड्रॉ कर लिया। लेकिन राजपूत शासक हमीर देव के साम्राज्य बहुत दूरी तक फैला हुआ था, रणथंभौर उनकी राजधानी हुआ करती थी। तो इन्हीं के साम्राज्य में दो और जगह है, मंडावर और जैन, इन पर कब्जा कर लिया था जलालुद्दीन फिरोज खिलजी ने। तो मंडावर अभियान के दौरान जलालुद्दीन फिरोज खिलजी के पुत्र खाने खाना की मृत्यु हो गई थी, ठीक है। और इसके बाद अलाउद्दीन खिलजी का षड्यंत्र पढ़ते हैं। अलाउद्दीन खिलजी तो बाद में इसका नाम आएगा, उस समय अली गुरशप नाम था इसका, ठीक है। तो अलाउद्दीन खिलजी का षड्यंत्र आपको मालूम ही है कि बारह सौ इक्यानवे के आसपास अलाउद्दीन खिलजी को कड़ा मानिकपुर का सूबेदार बना दिया गया है जलालुद्दीन फिरोज खिलजी के द्वारा। और ये सुल्तान बनना चाहता था, इसकी इच्छा थी कि ये सुल्तान बनना चाहता था, स्वतंत्र शासक बनना चाहता था, क्योंकि इसने देखा इसके चाचा तो बहुत ही अजीब ढंग से व्यवहार कर रहे हैं, बहुत ही नरम है, इनको पद से हटाया जा सकता है, इनको गद्दी से जल्दी से हटाया जा सकता है। तो इसी कारण से ये सपने देखने लग गया कि ये सुल्तान बनेगा। उसके लिए पैसों की ज़रूरत थी, धन की ज़रूरत थी, क्योंकि एक सेना को अपने अंडर में करना है तो धन की ज़रूरत थी। तो इसने लूटना शुरू कर दिया अपने आसपास के क्षेत्रों को। और इसको जलालुद्दीन फिरोज खिलजी का भरोसा पहले से ही इसने जीता हुआ था, और यहाँ तक कि जलालुद्दीन फिरोज खिलजी ने अपनी पुत्री का विवाह भी इससे कर लिया था। उसने इसी का फ़ायदा उठाया और बारह सौ तिरानवे ईस्वी में मध्य प्रदेश में एक जगह है भेलसा, भेलसा को लूटा। उस समय एक डायनेस्टी थी, एक वंश था परमार वंश। परमार परमार वंश जो है ना वो मालवा के क्षेत्र में शासन किया करता था। मध्य प्रदेश राजस्थान का कुछ क्षेत्र था वो, तो मालवा जो क्षेत्र था वहाँ पे शासन किया करता था और भीलसा भी उसी क्षेत्र में आता है। तो बारह सौ तिरानवे ईस्वी में भीलसा में बहुत लूटपाट की गई अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा। जब ये भीलसा को लूटता है तो कुछ दिन भिलसा में रुकता है तो इसको ये मालूम पड़ता है कि एक क्षेत्र है मध्य प्रदेश वाले इलाके में जिसका नाम था देवगिरी। देवगिरी नाम था और बाद में ये दौलताबाद के नाम से भी जाना गया। देवगिरी में यादव वंश का साम्राज्य चल रहा है और उस समय वहाँ पे रामचंद्र नाम के एक शासक हैं और बहुत ही ज़्यादा संपत्ति है वहाँ पे। अगर वहाँ पे अगर लूट की जाए तो बहुत धन प्राप्ति होगी, इसको ये मालूम पड़ गया। तो इसने तुरंत जो भिलसा पर अटैक किया था, ये सारी कहानी जलालुद्दीन फिरोज खिलजी को बता दी। सारा धन लूटा हुआ था तो फिरोज खिलजी को दे दिया। जलालुद्दीन फिरोज खिलजी इससे और खुश हो गया। उसने कहा कि मुझे पता था कि तुम बहुत बहादुर हो, मुझे तुम पर पूरा विश्वास था। तो ये इसने और भरोसा जीत लिया। लेकिन इसने देवगिरी के बारे में कुछ नहीं बताया। इसने चुपचाप बारह सौ छियानवे ईस्वी में 1296 में इसने देवगिरी को लूटने का अभियान बना लिया। तो ये कड़ा से देवगिरी को रवाना हो गया। इस रास्ते से मैप में देखिए, इस रास्ते से गया, ये देवगिरी पे इसने हमला कर दिया। और देवगिरी में उस समय जो शासक थे, यादव साम्राज्य के वंश चल रहा था, यादव वंश चल रहा था और राजधानी जो थी वो देवगिरी थी इनकी और शासक रामचंद्र थे। यादव साम्राज्य के शासक रामचंद्र का वहाँ पे रूल था और देवगिरी उनकी राजधानी हुआ करती थी। ये यादव साम्राज्य देखेंगे तो ये पूरा साम्राज्य था लगभग जो है मैप में, ये यादव साम्राज्य था। अलाउद्दीन खिलजी जब आया देवगिरी में तो बहुत बड़ी सेना लेकर नहीं आया था, मात्र आठ हज़ार घुड़सवार लेकर आया था। और ये उसने अफवाह फैला रखी थी कि वो मात्र जो है व्यापार करने की दृष्टि से जा रहा है। तो रामचंद्र ने भी सोचा व्यापार करने आ रहा होगा, लेकिन उसने अटैक कर दिया, अचानक अटैक कर दिया और पल भर में ही यादव साम्राज्य को उसने ध्वस्त कर दिया। ध्वस्त क्या कर लिया कि मतलब रामचंद्र के साथ संधि कर ली, हरा दिया रामचंद्र को, संधि कर ली और बहुत सारा धन लूट कर यहाँ से ले गया। जब ये देवगिरी को लूट रहा था तो उस समय जलालुद्दीन फिरोज खिलजी ग्वालियर में था। उस समय जलालुद्दीन फिरोज खिलजी कहाँ पे था? वो ग्वालियर में था। जब ये बात जलालुद्दीन फिरोज खिलजी को पता लगती है कि बिना मुझे बताए अलाउद्दीन फिरोज खिलजी ने जो है देवगिरी में रेड डाली है और बहुत सारा धन लूटा है, बहुत नाराज़ हुआ। तो इसने तुरंत जुलाई बारह सौ छियानवे में कड़ा की ओर ये रवाना हो गया जलालुद्दीन फिरोज खिलजी। कड़ा ये पहुँचने ही वाला था कि अलाउद्दीन फिरोज खिलजी का एक भाई वो जलालुद्दीन फिरोज खिलजी से मिलता है, बोलता है मेरे जो भाईजान हैं वो बहुत शर्मिंदा है, आपसे माफ़ी मांगना चाहते हैं और सारा धन जो लूट कर लाए हैं आपको वापस करना चाहते हैं। तो जलालुद्दीन फिरोज खिलजी नरम पड़ गया, पहले से ही उसी स्वभाव का था वो। तो जलालुद्दीन फिरोज खिलजी ने कहा ठीक है, मुझे उसके पास ले चलो। तो अलाउद्दीन फिरोज खिलजी के भाई ने कहा वो तो ठीक है, लेकिन भैया ने कहा है कि आप बिना सेना के आइए। तो जलालुद्दीन फिरोज खिलजी मान गया। कुछ सैनिकों को अपने साथ लेकर ये कड़ा की ओर रवाना हो गया। नदी पार करके ये अलाउद्दीन खिलजी से मिला। अलाउद्दीन खिलजी ने इसको जो है गले से लगाया, इसके पैरों पर गिर गया, इसके पैरों को चूमा, लेकिन बाद में धोखे से इसको मार दिया। इसी के भतीजे, इसी के दामाद ने इसके धोखे से मार दिया और कड़ा जो इसका क्षेत्र था वहीं पर अपने आप को इसने अगला सुल्तान घोषित कर दिया। तो इस प्रकार जलालुद्दीन फिरोज खिलजी का खेल खत्म। अब अलाउद्दीन खिलजी का टाइम पीरियड आ जाता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट शासक है ये। ये एक ऐसा शासक था कि इसने दक्षिण में भी अपनी छाप छोड़ दी थी। इससे पहले देख लीजिए दक्षिण में कोई नहीं गया था। यहाँ तक कि यहाँ पे जो विंध्याचल पर्वत श्रेणी है, उस विंध्याचल पर्वत श्रेणी को भी किसी ने नहीं छुआ था, उसको पार भी किसी ने नहीं किया था। तो इसको पार करके दक्षिण अभियान करने वाला पहला सुल्तान बनेगा दिल्ली का ये। यहाँ पर देख लीजिए, ये अभी एक सूबेदार ही है, अभी ये सुल्तान नहीं बना है, फिर भी ये जाकर देवगिरी को लूट लिया। तो यहीं से इसके सुल्तान बनने की मोहर लग गई थी कि भाई सूबेदार होते हुए इसने देवगिरी को लूट लिया तो ये पक्का सुल्तान बनेगा ही बनेगा। तो आप समझ भी सकते हैं कि अभी तक किसी भी सुल्तान ने अपने सपने में भी नहीं सोचा था कि वो साउथ की ओर अभियान करेगा, लेकिन ये सूबेदार होते हुए इसने दक्षिण में अभियान किया और जीत हासिल की। तो अभी अलाउद्दीन खिलजी का टाइम पीरियड आएगा तो इसके सारे अभियान डिटेल में पढ़ने हैं। परीक्षा में पूछा जाता है कि उत्तर भारत में क्या अभियान थे, दक्षिण भारत में क्या अभियान थे, ठीक है। इसके साथ कुछ लोग जुड़े हुए हैं, उनके बारे में भी आपको पढ़ना है। इसकी एक बाजार नीति थी, वो भी आपको पढ़ना है। अलाउद्दीन खिलजी जब पढ़ेंगे अपने दिमाग में आप रणवीर सिंह का जो है तस्वीर रखिएगा, रणवीर सिंह की आप तस्वीर रखिएगा दिमाग में। आपने पद्मावत मूवी अगर देखी होगी तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा। हालांकि उसमें तो आधी काल्पनिक चीज़ें बताई गई हैं, लेकिन फिर भी आपको पढ़ने में मज़ा आने वाला है। चलिए हम आपसे मिलते हैं अगले एपिसोड में, लेकिन इसके class notes ले लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट होंगे। class notes अगर पढ़ेंगे तो अच्छी तैयारी हो जाएगी। Thank you.